नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now recently आपने सुना होगा कि जैसे ही अमेरिका के राष्ट्रपति Donald Trump बनेंगे, उसी समय दुनिया में एक न्यूएस्ट कंट्री डिक्लेयर कर दी जाएगी और उसका नाम है सोमालीलैंड। यहाँ पर आप सेमफोर का आर्टिकल देख सकते हैं। इन्होंने लिखा है a Trump White House looks set to recognise the world's newest country. और ये कहाँ पर होगा, कैसे होगा, अभी मैं आपको इसमें बताऊंगा। सोमालिया कंट्री अफ्रीका में एक ईस्टर्न मोस्ट कंट्री है, जिसे हम हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से भी जानते हैं। इसके वेस्ट में आपको इथियोपिया मिल जाएगा, नॉर्थ वेस्ट में डिजिबुटी है, साउथ वेस्ट में केनिया है। इसके नॉर्थ में आपको गल्फ ऑफ एडन की खाड़ी मिल जाएगी और ये ईस्ट में इंडियन ओशियन से घिरा हुआ है। ठीक है, सोमालिया की पूरे अफ्रीका में सबसे लंबी कोस्ट लाइन है और इनकी जो पॉपुलेशन है वो है 18.1 मिलियन, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। इनकी 2.7 मिलियन पॉपुलेशन केवल एक ही कैपिटल में रहती है, जिसका नाम है मोगादिशु, जो कि ईस्ट में है इसके। ठीक है, इसमें जो 85% इनकी पॉपुलेशन है ना, वो सोमाली लोगों की है, यानी कि उनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो सोमाली और अरेबिक है। इसमें जो ज़्यादातर लोग हैं वो है मुस्लिम्स और उसमें भी जो मेजोरिटी में है वो हैं सुन्नी लोग। अब जैसा कि आपको पता होगा, सुन्नी पूरे पूरे अरब वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लोग सुन्नी वाले हैं, शिया नहीं है। सुन्नी कितने हैं? 87% ऑफ मुस्लिम्स आर सुन्नी। और मेजोरिटी कहाँ है इनकी? यह अफगानिस्तान में, Saudi Arabia, Egypt, Yemen, Pakistan, Indonesia, Turkey, Algeria, Morocco और तुनिसिया में सबसे ज़्यादा जो हैं वो सुन्नी मुस्लिम लोग ही रहते हैं और शियाओं पर आज तक अत्याचार देखने को काफ़ी मिला है। लेकिन ये क्यों कहा जा रहा है कि जब ट्रंप इलेक्शन जीतेंगे तो एक नया देश बन जाएगा, यानी कि उस देश का नाम होगा सोमालीलैंड? तो मैं आपको बताता हूँ। देखो, यूएस का एक प्लान लीक हुआ है जो कि उन्हीं के एक पुराने जनरल वेस्ले क्लार्क ने लीक किया है। इन्होंने बताया कि यूएस जो है सेवन मुस्लिम स्टेट्स को बर्बाद करके छोड़ेगा और जिसमें से सिक्स को तो उसने बर्बाद कर दिया है और जो सातवां है उसका नाम है ये सोमाली। चलिए हम मैप की मदद से समझते हैं। ये रहा हमारा प्यारा भारत और भारत के ठीक आपको बगल में मिल जाएगा लेफ्ट में सोमालिया। यहाँ पर आपको सोमालिया मिल जाएगा। सोमालिया में जो मैंने आपको बताया कि इनकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ मोगादिशु में रहती है, यानी कि 2.7 मिलियन पॉपुलेशन यहाँ रहती है। असल में सोमालिया को किस नाम से जाना जाता है? पायरेट्स के नाम से। सोमालियन पायरेट्स आपको यही मिलेंगे और यहाँ पर इनका अड्डा रहता है इस साइड। कोई भी शिप्स आती हैं, कोई भी बड़ी जो जहाज़ आती हैं, उनको ये अपने कब्ज़े में ले लेते हैं और फिर उस कंट्री से भारी भरकम रकम की डिमांड करते हैं और वो सब यहीं होता है। और इसमें जो यहाँ का इलाका है, यहाँ पर काफ़ी कंट्रीज़ के जो मिलिट्री बेसेस हैं वो इस सोमालिया लैंड में बनाए गए हैं, यानी कि सोमालिया देश में बनाए गए हैं। और जिसमें जापान, फ्रांस, अमेरिका जैसी आपको बड़ी बड़ी कंट्रीज़ मिल जाएंगी, चाइना मिल जाएगा, इनके मिलिट्री बेस पहले से ही यहाँ मौजूद हैं। और यूएस का यहाँ पर एक मिलिट्री बेस तो है, लेकिन वो चाहता है कि इस पूरे इलाके को ही तोड़ दिया जाए, यानी कि जो सोमालिया एक है ना इतना बड़ा, इस पूरे इलाके को दो भागों में डिवाइड कर दिया जाए, यानी कि यहाँ से एक लाइन खींचेगी यहाँ तक, और ये सोमालिया लैंड जैसे देख रहे हैं ना आप, ये लाइन खींची है ना यहाँ पर से ऐसे करके यहाँ तक एक सोमालिया, ये पूरा सोमालिया लैंड कहलाया जाएगा और इस साइड का अलग सोमालिया कहलाया जाएगा। ट्रंप के हिसाब से जो ये वाला सोमालिया होगा ये काफ़ी विकसित होगा, यहाँ डेमोक्रेसी होगी, और इस वाले इलाके में ये जैसा है अभी, यानी कि पायरेट्स से भरा, ये वैसा ही रहेगा। जिसमें से एक खबर है ये, Indian navy commandos take control of pirate ships in airborne raid. यहाँ पर आप फोटो देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने रेड मारी, और ये वहाँ का प्लेन है इंडियन आर्मी का। और यहाँ पर आप जो पैरा कमांडोज हैं, इंडियन नेवी के कमांडोज यानी कि मार्कोस कमांडोज हैं, इन्होंने इस शिप में उतरकर यहाँ जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो चलाया। और वैसे ही आप एक दूसरी फ़ोटो भी देख सकते हैं, इसमें यहाँ पर लिखा है India to prosecute 35 pirates who hijacked ship Somalia, ship of Somalia, navy official says. यानी कि भारत के जो कमांडोज हैं उन्होंने 35 पायरेट्स को पकड़ा और हाईजैक होने से उस शिप को बचा लिया। लेकिन क्या जब सोमालिया को दो हिस्सों में बांटा जाएगा, ट्रंप बोल रहे हैं कि वो इनको दो हिस्सों में बांट देंगे, जब बांटा जाएगा तो उस समय क्या सोमालिया के पास आर्मी नहीं है, वो इसको कंट्रोल नहीं करेगी? वो क्या इन दोनों एक हिस्से को दो हिस्सों में बंटने देगी? तो ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी। असल में सोमालिया के पास जो आर्मी है वो केवल पंद्रह हज़ार की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो आर्मी है टोटल 2020 में 15,000 थी और 2022 में बढ़कर लगभग 30,000 हो रखी है। इतनी भी नहीं है क्योंकि ये दो हिस्सों में बटा हुआ है, तो आए दिन यहाँ हंगामे, वॉर वगैरह ये छिड़ती रहती है। लेकिन इससे यूएस को फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि पूरे इंडियन ओशन में यूएसए का पहले से ही एक बेस है जिसका नाम है डिएगो गार्सिया, और वो आपको यहाँ पर मिलेगा। ये असल में ब्रिटिश इंडियन ओशन टेरिटरी है जिसे 99 सालों के लिए यूएस को ब्रिटिशर्स ने दिया है, यानी कि इंग्लैंड ने दिया है। और ये बेस इतना अहम है कि यहाँ पर से किसी भी कंट्री पर नज़र रखी जा सकती है। और यूएसए ने यहाँ पर चाइना पर नज़र रखने के लिए अपना अच्छा खासा एक मिलिट्री बेस यहाँ बनाया है और दूसरा इस सोमालिया लैंड पर बनाना चाहता है, जो कि ट्रंप बोल रहे हैं कि मैं इसे सोमालिया लैंड बनाने में मदद करूंगा और सपोर्ट करूंगा, तो एक नई कंट्री आएगी जिससे यूएस यहाँ पर अपना बेस बनाएगा और वो पूरे इलाके में चाइना समेत सब पर नज़र रख सकता है। यूएसए की टोटल अभी 60% जो फोर्सेज हैं वो इंडियन ओशन में तैनात हैं, यानी कि इंडो पैसिफिक ओशन में तैनात हैं, जो कि पूरा का पूरा पैसिफिक ओशन और पूरा इंडियन ओशन का इलाका आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। सो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you, tata and bye bye.